यहाँ पे आज हम बात करने वाले हैं मेरी one of the favourite book के बारे में, जिसका नाम है of course the courage to be disliked. Chapter number one, deny trauma. Trauma कह सकते हैं, एंजाइटी कह सकते हैं या फिर स्ट्रेस बोल सकते हैं। उसका मतलब क्या होता है, उसका डेफिनेशन क्या होता है? एक ही होता है, फियर। आने वाला टाइम के बारे में सोचना या फिर जो पास्ट में हो चुका उसको खींच के प्रेजेंट मोमेंट के अंदर लाना। मान लो कि यार आपके बैंक अकाउंट के अंदर दस लाख पड़े हैं अभी और आपको आइडिया आया कि मैं ये बिज़नेस खड़ा करूंगा, मेरे पास सारा का सारा आइडिया है, मेरे पास सारा का सारा मैप है कि यार बिज़नेस ऐसे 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 आगे बढ़ेगा और ऐसे ऐसे मुझे इतने पैसे मिलते जाएंगे, इतने इतने लोगों को मैं हायर करूंगा मेरे बिज़नेस के लिए। बट वो हो जाने के बाद इमीडिएटली एक थॉट आता है माइंड के अंदर, अगर मेरे दस लाख डूब गए तो मैं क्या करूँगा, अगर वो पैसे डूब गए तो मैं अपने मदर या फिर फादर या फिर ब्रदर या फिर सिस्टर को मैं क्या मुंह दिखाऊंगा, क्या बोलूँगा उन लोगों को। मेरे फादर ने पहले से ही मुझे कहा था कि यार बिज़नेस मत कर, वो फेल हो जाएगा, तू जॉब कर ले, मेरा फैमिली बिजनेस चला ले। बट मैंने मेरे फादर के अगेंस्ट जाने के बाद मैंने ये बिज़नेस को खड़ा किया और वो डूब गया। लोग क्या बोलेंगे मेरे बारे में कि यार हमने कहा था कि यार तू बिज़नेस नहीं रन कर सकता, आज के ज़माने के अंदर दस लाख लगा दिए, डूब गए, उस दस लाख को तू दूसरी जगह पर यूज़ कर सकता था, लोग क्या बोलेंगे। सो वो सारे के सारे डाउट है ना माइंड के अंदर ऑटोमेटिकली आ ही जाते हैं। सो यही होती है एनजाइटी या फिर ट्रॉमा या फिर स्ट्रेस, चीज़ों के बारे में बार बार सोचना, बार बार सोचना कि यार अगर ऐसा हुआ तो क्या करूँगा, वैसा हुआ तो क्या करूँगा, अगर मेरा प्लान सही तरीके से आगे नहीं बढ़ा तो क्या करूँगा, वो सब कुछ माइंड के अंदर चलता रहता है। और एक सरप्राइजिंग बात क्या है पता है कि यार वो सारे की सारी चीज़ें अभी हुई ही नहीं है, आपने अभी बिजनेस को खड़ा ही नहीं किया है, आपने एक रुपया भी स्पेंड नहीं किया है बिजनेस को खड़ा करने के लिए, बिल्ड करने के लिए, एंड स्टिल वो सारे के सारे डाउट आपके माइंड के अंदर आ जाते हैं। और वो डाउट को क्लियर करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा पता है? अपने आप पे विश्वास करना पड़ेगा। अगर अपने आप पे भरोसा नहीं किया कि यार मैं बिज़नेस कर पाऊँगा कर पाऊँगा, देन आई थिंक अगर आप बिज़नेस खड़ा भी कर लेंगे, दस लाख डाल भी लेंगे ना, तो ऑटोमेटिकली वो चलेगा नहीं, या फिर वो डाउट है ना वो ओवरकम कर लेंगे अपने माइंड को, क्या शिट नहीं चलेगा अभी मैं छोड़ देता हूँ, जो आप कर लेता हूँ दस या फिर बीस हज़ार की। ऐसा होता है और ऐसा हुआ है काफ़ी सारे लोगों के साथ, और वो सारे के सारे एग्जाम्पल भी आपको इस बुक के अंदर देखने को मिल ही जाते हैं। नाउ जैसे कि मैंने आपको बताया था कि यार ये बुक कुछ अलग तरीके से लिखी गई है, यूथ एंड फिलोसोफर के बीच के अंदर बातें होंगी और वही आप पढ़ेंगे ये वाली बुक के अंदर। और वहीं से यूथ एक क्वेश्चन पूछता है फिलोसोफर को कि मेरा एक फ्रेंड है, वो बाहर जाने से घबराता है या फिर डरता है, लोगों से बातचीत नहीं कर पाता है, पब्लिक के अंदर ज़्यादा बोल नहीं पाता है, यानी कि घर से बाहर कदम रखने के लिए घबराता है, डरता है। तो फिलोसोफर उसको ये बोलते हैं कि तुम्हारे फ्रेंड ने काफ़ी टाइम से ये प्लान बनाया था बाहर नहीं जाने का, वो उसका डिसीजन है, वो उसका चॉइस है बाहर नहीं जाने के लिए, उसको बाहर जाना पसंद नहीं है, दैट्स वाई उसने खुद से ही एंजाइटी एंड स्ट्रेस क्रिएट किया है बाहर नहीं जाने के लिए।
और रिप्लाई के अंदर यूथ उसको ये बोलता है कि यार आप मजाक करो राइट, मेरा फ्रेंड ऐसा कैसे कर सकता है, वो खुद से कैसे एंजाइटी एंड स्ट्रेस क्रिएट कर सकता है बाहर नहीं जाने के लिए। तो यूथ फिलोसोफर फिर से उसको ये बोलते हैं कि वो कोई बीमार नहीं है या फिर कोई डरा हुआ नहीं है या फिर उसको कोई भी भयंकर बीमारी नहीं है, वो पागल नहीं हो चुका है, उसने खुद से एक एंजाइटी या फिर इमेजिनेशन बनाई है अपने माइंड के अंदर बाहर नहीं जाने के लिए, बिकॉज ऑफ उसको घर रहना बहुत ही पसंद है। उसके लिए उसको खुद से ही रियलाइज़ करना पड़ेगा कि बाहर जाना क्यों अच्छा है या फिर लोगों के साथ क्यों बातचीत करना अच्छी बात है या फिर लोगों के साथ घुल मिल के रहना अच्छी बात है या फिर बुरी बात है, वो उसको खुद से ही समझना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा। और वो जब खुद से ही जान लेगा ना कि यार बाहर जाना क्यों चाहिए या फिर क्यों नहीं जाना चाहिए, तो वो डायरेक्टली उसकी एंजाइटी एंड स्ट्रेस ऑटोमेटिकली चला जाएगा। सो वो ये मैंने सिर्फ आपको एक ही एग्जांपल दिया है, ओके। काफ़ी सारे एग्जांपल है इस बुक के अंदर। मैं आपको एक दूसरा एग्जांपल देता हूँ। एक लड़की का होता है, फिलोसोफर बोलते हैं यूथ को कि यार एक लड़की आई थी मेरे पास काफ़ी टाइम पहले, यानी कि एक दो तीन महीने पहले, और उसका फियर था ब्लशिंग का, यानी कि जब को जब वो कभी भी किसी भी लड़की के साथ बातचीत करती थे ना तो उसके गाल काफ़ी लाल हो जाते थे। और उसका फियर यही था कि यार अगर मैं इस लड़के के साथ बातचीत करने गई और उसने मुझे पसंद नहीं किया तो मैं क्या करूँगी। और दूसरी बात क्या थी कि वो लड़की को एक लड़का पसंद था और वो लड़की के साथ वो काफ़ी टाइम से बातचीत करना चाहती थी, बट वो फियर था ना, ला, गाल है ना वो काफ़ी लाल हो जाते थे, तो उसी की वजह से वो बातचीत नहीं कर पा रही थी। उसको फियर था कि यार अगर वो लड़के ने मुझे रिजेक्ट कर दिया तो क्या करूँगा, मैंने अपने प्यार को इजहार किया उस लड़के के सामने और उसने मुझे रिजेक्ट कर दिया, मेरे साथ बातचीत नहीं की, तो मैं क्या करूँगी। और उसी के बाद फिलोसोफर उसको ये बोलते हैं कि मैं जो तेरा फियर उसको मैं मिटा नहीं सकता, उसको मैं निकाल नहीं सकता हूँ। क्यों? बिकॉज ऑफ अगर मैंने फियर को निकाल दिया, जो गाल लाल होते थे ना उसको मैंने निकाल दिया, और उसके बाद अगर तू उस लड़के के साथ बातचीत करने गई और उस लड़के ने तेरे साथ बातचीत नहीं की, या फिर तूने जब प्यार का इजहार किया तो उसने मना कर दिया, तो तू क्या करेगी? फिर से मेरे पास वापस आएगी और मुझे कहेगी कि यार वो फियर था ना मुझे वो दे दे वापस, बिकॉज ऑफ वो उसका एक्सक्यूज़ था उस लड़की के साथ बातचीत ना करने का। अगर वो एक्सक्यूज़ ही चला जाएगा तो वो क्या करेगी? तो उसके बाद वो लड़की फिलोसोफर के पास से चली जाती है और अबाउट एक या फिर दो महीने के बाद वो लड़की है ना वो जाती है एक पार्टी के अंदर। उसको पता नहीं होता कि जो लड़के से प्यार करती होती है ना वो लड़का भी पार्टी के अंदर आया होता है। सो वो एक कोने में खड़ी रहती है और तभी ही कुछ मिनट के बाद वो लड़का उस लड़की के पास जाता है और उसको बोलता है कि यार मैं तुझसे काफ़ी टाइम से बातचीत करना चाहता था बट तू मुझे कहीं पर मिल ही नहीं रही थी। तो वो सुनने के बाद लड़की एकदम से स्तंभ रह जाती है कि यार क्या ऐसा। सो उसके बाद वो लड़का काफ़ी सारी बातें करते हैं तो दोनों लड़का लड़की, और उसके बाद लड़का उसको बोलता है आई लव यू. सो उसके बाद ऑटोमेटिकली उसको समझ में आ जाता है कि यार वो मेरा फियर था या फिर जो भी था, एनसाइटी, स्ट्रेस, वो सब कुछ चला जाता है बिकॉज वो लड़के ने उसको सिलेक्ट कर लिया, पसंद कर लिया। सो, उसका जो एनसाइटी था वो ऑटोमेटिकली निकल ही गया। सो ऑथर आपको इस एग्जाम्पल के थ्रू या फिर इस फर्स्ट चैप्टर के थ्रू यानी कि डिनाई ट्रॉमा के थ्रू आपको यही बोलना चाहते हैं कि जो फियर होती है, एनसाइटी होती है, वो स्ट्रेस होता है, वो सब कुछ हम अपने माइंड के अंदर क्रिएट करते हैं और वही आप इम्प्लीमेंट करते हैं आपके लाइफ के अंदर कि यार ये होगा तो क्या करूँगा, वो होगा तो क्या करूँगा। बट ऐसा रियल लाइफ के अंदर हुआ होता नहीं है, आगे होने वाला है उसके पीछे क्वेश्चन मार्क है, होगा या फिर नहीं होगा किसी को पता नहीं, बट स्टिल उसके ऊपर आप रिएक्ट करते हो कि यार अगर ऐसा हुआ तो क्या करूँगा, अगर ऐसा नहीं हुआ तो मैं क्या करूँगा। सो, अगर आपको लाइफ के अंदर कुछ भी करना है, बिजनेस खड़ा करना है, किसी के साथ बातचीत करनी है, अगर आप किसी से, लड़के से प्यार करते हैं, लड़के से प्यार करते हैं, फिर किसी से भी प्यार करते हैं, इजहार करना है प्यार का, देन गो फॉर इट। होगा क्या, रिजेक्ट करेगी, रिजेक्ट करेगा, क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा। उसके बाद पसंद कर लिया देन गो फॉर इट, अगर नहीं किया तो फिर एक्सेप्ट कर लो और आगे बढ़ो लाइफ के अंदर। और वही ऑथर आपको इस बुक के अंदर बोलना चाहते हैं, don't think about future, don't think about past, be in a present and जो भी है आप जिस तरह से भी रहते हो, जिस तरह से भी दिखते हो, जिस तरह से भी बात करते हो, जिस तरह से भी हो, एक्सेप्ट करो अपने आप को। बिकॉज ऑफ अगर आप अपने आप को एक्सेप्ट नहीं करोगे तो फिर दुनिया कैसे एक्सेप्ट करेगी आपको। और आप सोचते हैं दुनिया के बारे में तो मेक श्योर जो भी हो, be you, don't be X Y Z. और वही बोलते हैं ऑथर आपको इस बुक के अंदर, यानी कि फर्स्ट चैप्टर के अंदर। ये तो हो गया फर्स्ट चैप्टर, आगे बढ़ते हैं सेकंड चैप्टर की तरफ। थोड़े से ब्रेक के बाद मुझे कुछ सेटिंग करना है ऑडियो का, थोड़ा सा ऊपर नीचे जा रहा है थोड़े मिनट के अंदर, like literally wait for it, okay. यहाँ पे मैंने वीडियो को शूट कर लिया, उसके बाद मुझे याद आया कि यार गिव अवे के बारे में बताना भूल ही गया। सो ऑफ कोर्स मैं इस बुक का गिव अवे कर रहा हूँ। कमेंट सेक्शन के अंदर मुझे बताना है कि यार आपको ये बुक क्यों चाहिए, और कुछ टाइम के बाद कमेंट को सिलेक्ट करूँगा और उसके घर के ऊपर ये बुक डिलीवर कर दूंगा फ्री के अंदर। और आने वाला टाइम के बारे में मैंने क्या सोचा है कि जब कभी भी मैं बुक की समरी दूंगा आपको तो वो बुक का मैं गिव अवे करूंगा। मान लो कि यार आने वाला टाइम के अंदर एक बुक का मैं समरी वीडियो बनाता हूँ और वो बुक होती है क्या इंटेलिजेंट इन्वेस्टर, इसका मैंने बुक समरी वीडियो बनाया, तो वो बुक का मैं गिव अवे करूँगा। आपको कमेंट करना है कि यार वो बुक आपको क्यों चाहिए और वो बुक को मैं आपको आपके घर पे डिलीवर कर ही दूंगा। अगले वीडियो के अंदर मैंने बुक समरी बनाया थिंक एंड ग्रो रिच का, तो वो बुक का मैं गिव अवे वीडियो बनाऊंगा, गिव अवे कर दूंगा। सो ये था, बताना भूल गया था, सॉरी फॉर दैट. एंड गला काफ़ी बैठ गया यार, काफ़ी टाइम से वीडियो शूट कर रहा हूँ, काफ़ी बोल दिया मैंने, सो दैट्स वाई थोड़े से वॉइस थोड़े से डाउन है। सो गिव अवे है, कमेंट कर लेना अगर आपको बुक चाहिए तो। बाय, आई मीन टू से वीडियो को देख लेना, अभी कंटिन्यू होगा सेकंड चैप्टर इसी से, सो वो देख लेना, बिकॉज अब बीच के अंदर डालूंगा, बिकॉज अब बीच बीच के अंदर डालना था बट मैं भूल गया था, दैट्स वाई. सो अभी होता है स्टार्ट सेकंड चैप्टर Chapter number two, all problems are interpersonal relationship. उसका मतलब क्या होता है कि लोगों के बारे में सोचना कि लोग क्या बोलते हैं मेरे काम के बारे में, मेरे बिहेवियर के बारे में, जो मैं कपड़े पहनता हूँ उसके बारे में, और उसी के ऊपर आप रिएक्ट करते हैं, उसी को बोलते हैं इंटरपर्सनल रिलेशनशिप। और उसके रिलेटेड ही ये चैप्टर है, एक पूरा का पूरा चैप्टर है। कितने पेजेस का पता है? अराउंड सिक्सटी पेजेस का चैप्टर है, काफ़ी लंबा चैप्टर है। उसके अंदर काफ़ी सारे एग्जाम्पल दिए ऑथर ने लाइफ के बारे में, क्या लोगों के बारे में कैसे नहीं सोचना है, जो आपको पसंद है वो कैसे करना है, या फिर अगर ऐसा कुछ हो जाता है आपकी फैमिली के अंदर कुछ कॉन्फ्लिक्ट आ जाता है तो उससे आपको कैसे बाहर निकाला, वो सारे के सारे एग्जाम्पल इसी चैप्टर के अंदर ऑथर ने आपको दिए हैं। यानी कि लोगों के साथ रिश्ते कैसे अच्छे रखना है एंड स्टिल लाइफ कैसे अच्छी तरीके से जी, जीनी है वो। और एक लाइन मुझे काफ़ी पसंद आई थी इस बुक के अंदर से, जो मैं आपके साथ यहाँ पे शेयर कर रहा हूँ कि मान लो क्या आप इस पृथ्वी के ऊपर एक ही इंसान हो, दूसरा कोई भी इंसान है ही नहीं, आपने एक दूसरे कोई इंसान को देखा ही नहीं है, तो आप अकेलापन कैसे महसूस करेंगे? सोच के देखो। मान लो कि यार आपका ब्रेकअप हो चुका है आपकी गर्लफ्रेंड के साथ, ब्रेकअप हो जाएगा, उसके बाद आपको इमीडिएटली अकेलापन महसूस होगा बिकॉज ऑफ आपने काफ़ी टाइम अपनी गर्लफ्रेंड के साथ बिताया है। आपकी वाइफ हो सकती है, डिवोर्स हो गया, कुछ टाइम के बाद आपको अकेलापन महसूस होगा बिकॉज ऑफ काफ़ी टाइम, काफ़ी मेमोरीज आपने साथ में बनाई होगी। फ्रेंड से टूटती हैं या फिर आप फ्रेंड से काफ़ी जुदा होते हैं, काफ़ी टाइम के बाद मिलते हैं या फिर चले जाते हैं, अलग हो जाते हैं, तो लोनलीपन महसूस होता है, अकेलापन महसूस होता है। तो ऑथर आपको ये बोलते हैं इस बुक के अंदर एक, एक लाइन है काफ़ी सिंपल, मैंने आपको दिखा दी कि यार मान लो कि यार एक पृथ्वी इस पृथ्वी के ऊपर आप एक अकेले इंसान हैं तो आप अकेलापन कैसे महसूस करेंगे। अगर आपने इस लाइन को लाइक सही तरीके से समझ लिया ना, तो मेरे हिसाब से आप लाइफ काफ़ी सही तरीके से जी पाएंगे। बिकॉज अब अकेलापन कब महसूस होता है? जब आप लोगों के साथ रहते हैं या फिर लोगों के साथ काफ़ी एक इमोशनल अटैचमेंट हो जाता है और जब वो टूट जाता है ना, तब भी आप अकेलापन महसूस करते हैं, जो एक काफ़ी सही बात है, अच्छी बात है अगर आप सही तरीके से समझ पाएँ इस एक छोटी सी लाइन को तो। और उसके अलावा भी काफ़ी सारे यहाँ पे ऑथर ने इस चैप्टर के अंदर बातें की है, काफ़ी सारे जो सेक्शन है उसके अंदर बातें की हैं, जो आप इस बुक को पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ ही जाएगा। और उसके अलावा यूथ है ना इस बुक के अंदर जो एक कैरेक्टर है, उसने एक काफ़ी अच्छी बात कही है जो मैंने रिलेट की है और आप भी रिलेट करेंगे कि यूथ का एक बड़ा भाई होता है, उससे तीन साल बड़ा, और वो क्या करता है अपने मदर की और फादर की सारी की सारी बातें मानता है कि अगर फादर बोलेंगे ना तुझे इस लड़की के साथ शादी करनी है तो विदाउट एनी क्वेश्चन वो शादी कर लेगा, तुझे ये कोर्स लेना है वो ले लेगा विदाउट एनी क्वेश्चन कि यार मुझे तुझे ये काम करना है मैं कर लूँगा, तुझे ये काम करना है मैं कर लूँगा, तुझे ये काम करना है कर लूँगा। और यहाँ पे दूसरी तरफ होते हैं यूथ जो अपने फादर का कभी भी नहीं मानता है। उसके फादर ने उसको बोला था जब छोटा था या फिर बड़ा था तब बोला था कि तुझे अपने फैमिली का बिजनेस ही रन करना है, तुझे दूसरा कोई भी काम करना नहीं है, दूसरी कोई भी जॉब करने की ज़रूरत नहीं है, दूसरा कोई भी बिजनेस को खड़ा करने की ज़रूरत नहीं है। बट स्टिल वो क्या करता है पता है, जॉब कर लेते हैं किसकी, लाइब्रेरियन की। और उसके फादर ने उसको स्ट्रिक्टली बोला था कि यार तुझे यह जॉब नहीं करनी है, मतलब नहीं करनी है। बट यूथ ने बोला कि यार नहीं, मुझे ये जॉब पसंद है तो मैं करूँगा, यानी कि अपने फादर के अगेंस्ट जाने के बाद उसने वो जॉब ले ली, यानी कि यूथ ने जॉब ले ली। और वही इस बुक के अंदर एक छोटे से सेक्शन के अंदर आपको बताया है यूथ ने, और उसके आंसर भी फिलोसोफर ने आपको दिए हैं ये वाले बुक के अंदर। और उसके बाद ऑफ कोर्स क्या हुआ होगा, जब कभी भी कुछ काम होता होगा तो वो जो बड़ा भाई है वो करता होगा, और जब वो बड़ा भाई करता होगा तब छोटे भाई को ताने दिए जाते होंगे कि यार देख जो बड़ा भाई है वो कैसा काम करता है, हमारा सब कुछ कहना मानता है, मैं जो बोलता हूँ वो सब कुछ कहता है, और तू देख ले नालायक, तू कुछ काम कहा मानता है नहीं, वो तू अपना खुद का ही करता है। और वो मेरे हिसाब से आप रिलेट रिलेट कर पाएंगे बिकॉज अब मैंने भी रिलेट किया है। हर एक इंसान रिलेट करता है यार, बिकॉज ऑफ फैमिली के अंदर कुछ ऐसा बड़ा भाई होता है या फिर बड़ी सिस्टर होती हैं, वो अपने माँ बाप की लाडली होती हैं, और जो कुछ छोटा भाई होता है या फिर कई बार बड़ा भाई भी होता है, वो अपने फादर का लाड लाड नहीं होता है, बिकॉज वो अपने मदर फादर का मानता नहीं होता है। और इसी के अंदर यही होता है, और यूथ ने भी यही बात की है। और फिलोसोफर के साथ भी ऐसा ही हुआ था। फिलोसोफर के जो फादर थे उन्होंने बचपन के अंदर फिलोसोफर को चाटा मार दिया था, एक एकदम से लगा दी थी। तो उसके बाद जो मेमोरी थे ना वो फिलोसोफर के माइंड के अंदर फिट हो गई थी। तो जब वो बड़े हुए तब उन्होंने डिसाइड किया कि यार मेरे फादर ने मेरे साथ गलत किया, ऐसा नहीं करना चाहिए था, वो उनकी चॉइस थी मेरे गाल पे तमाचा मारना। तो उसके बाद फिलोसोफर अपने फादर के साथ बातचीत नहीं करते थे या फिर उनके साथ टाइम स्पेंड नहीं करते थे, जैसे कि हम करते हैं अपनी अपने मादर या फिर फादर के साथ टाइम स्पेंड करते हैं ना, वैसा नहीं करते थे। और जब वो बड़े होते हैं तब उनको पता चलता है कि यार मेरे फादर की जो तबीयत है अच्छी नहीं है, वो मरने वाले हैं। तब उन्होंने वो सारा का सारा बैगेज था ना वो साइड में रख दिया, और उसके बाद वो अपने फादर के साथ फादर के पास गए और उनका देखभाल किया जब तक वो मरे तब तक, और उसके बाद आगे बढ़ गए। सो वही है, आ, हम ऐसा नहीं करते हैं कि यार फादर ने एक तमाचा मार दिया उसके बाद फादर को छोड़ दिया, बट फिलोसोफर ने ऐसा किया था बिकॉज ऑफ उनका मानना यह था, यानी कि फिलोसोफर का कहना यह था कि यार थप्पड़ मारना उनकी चॉइस था, अगर उनको नहीं मारना होता है ना तो वो नहीं मारते, बट वो उनका चॉइस था। आ, उनको गुस्सा आएगा थप्पड़ मार दिया, वो वो आपको इस बुक के अंदर पता चल जाएगा। और उसी के रिलेटेड एक एग्जाम्पल दिया है एंगर के रिलेटेड ऑथर ने इस बुक के अंदर कि यार एंगर है ना वो टूल है। गुस्सा हम सभी को आता है, बट कभी भी हम क्वेश्चन नहीं पूछते हैं कि यार हमको गुस्सा क्यों आता है। और मुझे भी पस, पहले समझ भी नहीं आता था कि यार गुस्सा मुझे क्यों आता है। और गुस्सा आता था ना तो काफ़ी इमीडिएटली शांत नहीं होता था, काफ़ी लाइक कुछ चीज़ें तोड़ देना या फिर काफ़ी चिल्लाना वो सब कुछ करता था पहले, बट अभी ऐसा नहीं है। जब कभी भी मुझे गुस्सा आता है ना तो मैं क्या करता हूँ पता है, अपने माइंड के अंदर क्वेश्चन छोड़ देता हूँ कि यार मुझे गुस्सा क्यों आया, कितना भी भयंकर गुस्सा है, काफ़ी कितना भी लाइक इतना इतना भी आ जाए ना तभी एक क्वेश्चन छोड़ देता हूँ कि यार मुझे गुस्सा काहे आया, और उसके बाद गुस्सा एकदम से शांत हो शांत हो जाएगा। कुछ कितना भी बहुत ही भयंकर गुस्सा है ना, एक क्वेश्चन छोड़ देना कि मुझे गुस्सा क्यों आया, और उसके आंसर को खोजने की कोशिश करना अपने माइंड के अंदर ही, गुस्सा ऑटोमेटिकली शांत हो जाएगा। और वही ऑथर ने इस बुक के अंदर बताया है कि यार गुस्सा एक टूल है, अगर आपने सही तरीके से सही डायरेक्शन के अंदर उसको यूज़ किया तो आप काफ़ी कुछ कर सकते हैं, अगर आपने गलत डायरेक्शन के अंदर यूज़ किया तो काफ़ी गलत काम भी हो सकते हैं। और वही ऑथर ने इस बुक के अंदर आपको बताया है। यहाँ पे ऑथर आपको इस चैप्टर के अंदर यही बोलना चाहते हैं कि लाइफ के अंदर कोई भी प्रॉब्लम आते हैं ना आपके लाइफ के अंदर या फिर मेरे लाइफ के अंदर, वो आते हैं लोगों की वजह से। लोगों को सुनने के बाद जो क्वेश्चन डालते हैं ना माइंड के अंदर, उसकी वजह से सारे के सारे जो प्रॉब्लम्स आते हैं वही होते हैं। आप अपने आप से या फिर खुद से कोई भी प्रॉब्लम को बनाते नहीं हैं, कभी भी नहीं बनाते हैं। बिकॉज ऑफ मान लो कि यार कोई भी लड़का है या फिर कोई भी लड़की है, आपको बोल के चले गई कि यार तू बहुत ही काला है, तो वो क्वेश्चन आपके माइंड के अंदर चल गया और वो स्टक होके रह ही जाएगा। जब कभी भी आप बाहर जाएंगे या फिर दूसरी कोई भी लड़की के साथ डेट पे जाएंगे या फिर बातचीत करेंगे ना, तो वो एक माइंड के अंदर रहेगा, बैक एंड के अंदर रहेगा कि यार उस लड़के ने मुझे कहा था काला है, इस लड़के ने मुझे कहा था काला है, और वही डाउट या फिर एंग्जाइटी स्ट्रेस एकदम से खिचड़ी बन जाएगा अपने माइंड के अंदर। या फिर कोई लड़का ऐसा भी बोल सकता है कि तू बहुत ही मोटा है, तुझे कपड़े पहनने की सेंस नहीं है, तू क्या कर रहा है, पूरे चौबीस घंटे घर पे पड़ा रहता है, कुछ काम कर ले। तो वो सारे के सारे डाउट अपने माइंड के अंदर रह जाते हैं और जब कभी भी ऐसी सिचुएशन आएगी तो वो सारे के सारे डाउट प्रकट हो जाएंगे माइंड के अंदर, तब आप स्ट्रेस फील करेंगे, एंग्जाइटी आएगी और सारा का सारा फियर आ जाता है। सो वो सारे का सारा खिचड़ी बनकर अपने माइंड के अंदर घूमता रहता है। सो ऑथर आपको इस चैप्टर के अंदर ये बोलना चाहते हैं कि यार जो भी प्रॉब्लम्स होते हैं ना, वो होते हैं लोगों की वजह से। और लोगों की वजह से क्यों होते हैं? बिकॉज ऑफ आप लोगों को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, उसकी वजह से। Chapter number three, discard other people's task. और इस चैप्टर के अंदर ऑथर बात करते हैं रिकग्निशन के बारे में और एक्सपेक्टेशन के बारे में। इसका मतलब क्या होता है, मैं आपको पुराना एग्जांपल देता हूँ फिर से, यूथ वाला जो बड़ा भाई था ना, वही वाला, क्या जो उसका बड़ा भाई था वो सारे के सारे काम करता था अपने माँ बाप के, कि यार वो अपने माँ बाप बोलते थे ना कि यार तू इस लड़की से शादी कर ले तो वो कर लेगा, विदाउट एनी क्वेश्चन पूछेगा ना क्या लड़की की उम्र क्या है, वो कैसे दिखती हैं, वो क्या काम करती हैं, वो सब कुछ पूछेगा नहीं। माँ बाप ने बोला है शादी करने को, मुझे करनी पड़ेगी। माँ बाप ने बोला है जॉब करने को तो जॉब करनी पड़ेगी। माँ बाप ने ये काम बोला है करने के लिए, वो कर ही देगा, मना कभी भी नहीं करेगा। यानी कि अपने माँ बाप का लाडला बेटा होता था। बट यूथ होता है ना, वो ऐसा नहीं होता है। वो क्या होता है कि यार मुझे ये काम करना है तो मैं करूँगा, मेरे फादर को पसंद आता है नहीं आता है मुझे फ़र्क नहीं पड़ता है, मुझे ये काम करना है वो करूँगा, मुझे ये जॉब करनी है वो मैं करूँगा।
बट स्टिल उसके माइंड के अंदर डाउट होता है या फिर क्वेश्चन आता है काफ़ी सारे कि यार मुझे अपने मदर से मदर से नहीं मदर से या फिर फादर से चाहिए रिकग्निशन, मुझे चाहिए शाबाशी, जो मैं जॉब कर रहा हूँ उसके लिए मेरे मदर या फिर फादर मुझे ये बोलने चाहिए कि यार I am proud of you, जो तू जॉब कर रहा है, जो भी काम कर रहा है, मुझे तुझ पे नाज है, यानी कि you know पीठ थपथपानी चाहिए। और यहाँ पे फिलोसोफर यूथ को यही बोलते हैं कि यार किसी से भी आपको एक्सपेक्टेशन नहीं रखनी है, और अगर वो एक्सपेक्टेशन के मुताबिक काम नहीं हुआ ना तो आपको बुरा फील होगा, आपको भी हुआ होगा, मुझे भी हुआ है, कई बार हुआ है, बट अभी नहीं होता है। आपको भी हुआ होगा कि यार अपने फादर से या फिर मदर से मुझे शाबाशी चाहिए, मुझे एग्ज़ाम के अंदर इतने परसेंटेज मिले, मुझे शाबाशी चाहिए, बट फादर को लगा नहीं तुझे इतने नंबर नहीं आने चाहिए थे, तुझे इतने नंबर आने चाहिए थे, तुझे ज़्यादा पढ़ाई करनी चाहिए थी, मैंने तुझे बोला था कि टीवी मत देख, Instagram को स्क्रॉल मत कर, मूवी मत देखने जा, टीवी शो मत देख, बट तूने मेरी बात नहीं मानी। बट आपको लगता था कि यार मुझे इतने नंबर आ गए तो मेरे फादर मुझे शाबाशी देंगे, मेरी पीठ थपथपाएंगे, बट ऐसा नहीं होता है। और जब ऐसा नहीं होता है ना तो आपको बुरा फील होता है। मुझे भी हुआ है, आपको भी हुआ हुआ होगा, और यूथ को भी होता है, बिकॉज ऑफ जो मदर या फिर फादर होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा केयर करते हैं अपने बड़े भाई की, उसके बड़े भाई की, बिकॉज ऑफ उसका बड़ा भाई सब कुछ मानता है और जो यूथ होता है वो नहीं मानता है, दैट्स वाई. यानी कि काफ़ी सिंपल भाषा के अंदर बोलूँ या फिर नॉर्मल वर्ड के अंदर कहूँ कि यार एक्सेप्ट एक्सपेक्ट मत करो किसी से भी, अपने फादर हो सकते हैं, मदर हो सकते हैं, या फिर कोई भी हो सकता है। एक्सपेक्टेशन काफ़ी काफ़ी बुरी चीज़ है, काफ़ी बुरी चीज़ है, बिकॉज अब अगर आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अपने फादर मुझे ये ला के देंगे, वो ला के देंगे मेरे बर्थडे पे, मेरे ये पे या फिर मेरे वो पे, और नहीं ला के देते ना तो काफ़ी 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 बुरा लगता है। और जो बुरी वो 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 बुरा चीज़ होती है ना वो काफ़ी काफ़ी लाइक चुभती है दिल के अंदर। और वही ऑथर आपको ये बोलना चाहते हैं कि यार एक्सपेक्टेशन मत रखो किसी से भी, अपने आप से रखो, बिकॉज अगर आप अपने आप को बेहतर बनाना चाहते हैं तो एक्सेप्ट एक्सपेक्टेशन रखने चाहिए अपने आप से। सो, यही बात करते हैं ऑथर इस चैप्टर के अंदर। एंड ऑफ कोर्स इस चैप्टर के आई मीन टू से इस बुक के अंदर आपको देखने को मिल जाते हैं पांच चैप्टर, फाइव चैप्टर्स, बट हम बात नहीं करेंगे दूसरे दो चैप्टर के बारे में, उसके लिए आपको इस बुक को पढ़ना पड़ेगा, बिकॉज मुझे ऐसा लगता है पर्सनली कि यार आपको इस बुक को पढ़ना चाहिए। और अगर मैंने दूसरे दो चैप्टर के बारे में बात की ना तो आप इस बुक को नहीं पढ़ेंगे, और बुक नहीं पढ़ेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा कि यार ऑथर आपको क्या क्या बोलना चाहते हैं इस वाले चैप्टर बुक के अंदर।
अगेन सॉरी, <clears throat> कितना मिनट हो चुका है पता है? चालीस मिनट हो चुका है। कितना? चालीस तक गला भी ऐसे बैठ गया है। काफ़ी टाइम से वीडियो शूट कर रहा हूँ, बीच के अंदर लाइट चली गई, ऑडियो फाइल करप्ट हो गई, फिर से शूट किया। आई मीन काफ़ी काफ़ी टाइम हो चुका है, देख गला भी बैठ गया। सो बस ज़्यादा बात नहीं करेंगे। <clears throat> तीन चैप्टर के बारे में बात की मेरे मैंने आपके साथ, जो मैं आपके सामने सुना देता हूँ एंड कुछ फ्लैश भी कर लूँगा कितने कितने चैप्टर है वो सब कुछ। सो, पहला चैप्टर था of course deny trauma, second था all problems are interpersonal relationship, third था of course discard others people life. And दूसरे दो चैप्टर आपको पढ़ने पड़ेंगे, या फिर अगर आपको नहीं पढ़ना है तो क्या कर सकते हैं, मैंने आर्टिकल लिखा है हमारे Website के अंदर, वहाँ पे जाने के बाद ऑफ कोर्स पढ़ सकते हैं बुक की समरी। उसके अंदर भी मैंने छोड़ा है, पूरा का पूरा नहीं बताया because मुझे ऐसा लगता है कि यार आपको इस बुक को पढ़ना चाहिए। अगर आप पढ़ेंगे तो समझ पाएंगे सही तरीके से इस बुक को और लाइफ के अंदर काफ़ी आगे बढ़ सकते हैं इस बुक को पढ़ने के बाद, because of पीछे लिखा है a single book can change your life, और इसका मीनिंग आपको पता है और ये एक्चुअल में है, ऐसा नहीं कि यार सिर्फ लिखने के लिए लिखा है। A book can change your life, a single book can change your life. और ये बुक और वो बुक ये है, सो पढ़ लेना अगर आपने अब तक नहीं पढ़ी है तो। एंड मेरी बात करूँ कि यार मैंने इस बुक को पढ़ने के बाद क्या सीखा है, तो मैंने यही सीखा है कि यार किसी से भी एक्सपेक्ट मत करो ये चीज़ या फिर वो चीज़। जब गुस्सा आता है तो कैसे कंट्रोल करना है वो सीखा है, और लोगों के साथ कैसे रहना है वो सीखा है, कि यार लोगों से कैसे बातचीत करनी है, कैसे नहीं करनी है, क्या ऐसे एक्सपेक्ट करना है, क्या एक्सपेक्ट नहीं करना है। और लोग जो काम करते हैं, और 99% लोग हैं वो आपके साथ रहते हैं कुछ मोटिव की वजह से रह रहे होंगे। अब माँ बाप के अलावा बात कर रहा हूँ, जो भी दूसरे लोग हैं कुछ मोटिव होगा that's why आपके साथ रह रहे होंगे, कुछ काम होगा that's why रह रहे होंगे। आपको पता नहीं होगा, आपको बाहर से लग रहा होगा कि यार मेरा ये बेस्ट फ्रेंड है, उसका भी कुछ मोटिव होगा। और काफ़ी सारे एग्जाम्पल भी दिए हैं, सो वो आप समझ पाएंगे जब आप इस बुक को पढ़ेंगे तभी। और उसके अलावा भी काफ़ी सारी बातें की ऑथर ने, 266 पेजेस हैं और मेरा ये वीडियो कितना होगा, पच्चीस मिनट का, तीस मिनट का, पता नहीं, काफ़ी एडिट करना पड़ेगा बिकॉज अब काफ़ी बकवास की है मैंने बीच के अंदर, बिकॉज अब काफ़ी टाइम हो चुका था ना वीडियो का, तो थोड़ा सा पिक पे चले गए, पिक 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 पे, सो वो भी है। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। काफ़ी डिटेल के अंदर घुसे थे, अब की बार पता नहीं रिस्पॉन्स कैसा आएगा, और रिस्पॉन्स आएगा वैसे ही हम आगे वीडियो बनाएंगे। अच्छा रिस्पॉन्स नहीं आया तो एक दो वीडियो बनाऊंगा और उसके बाद हम रेगुलर पर चले जाएंगे, जो समरी होती थी दस आठ पाँच मिनट की वही, और उसके अंदर आपको बुक का समरी दे देंगे। अगर रिस्पॉन्स अच्छा आया तो आगे बढ़ेंगे, तीस मिनट या फिर चालीस मिनट या फिर पूरा का पूरा बुक का ऑडियो दे देंगे, यानी कि step by step, chapter by chapter, word by word आपको पढ़ के सुनाएंगे। काफ़ी अच्छे वे में। सो बस यही था आज के वीडियो के अंदर। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करके जाना, अगर पसंद नहीं आता तो वीडियो को डिसलाइक करके जाना, और मुझे बताना कमेंट सेक्शन के अंदर क्या वीडियो क्यों पसंद नहीं आया, एंड अगर पसंद आता है तो मुझे बताना कि यार क्यों पसंद आया in the comment section below. और अगर आपने इस बुक को पहले से पढ़ के रखा है तो मुझे बताना कि यार आपने इस बुक को पढ़ने के बाद क्या सीखा, एंड जो भी है आपके माइंड के अंदर वो कमेंट करना, बिकॉज ऑफ एंगेजमेंट बढ़ेगा ना तो वीडियो काफ़ी सारे लोगों के पास जाएगा। अगर एंगेजमेंट नहीं बढ़ेगा तो फिर व्यूज़ भी तीस चालीस आएंगे, जो काफ़ी अच्छी बात नहीं है, काफ़ी टाइम ज़्यादा वीडियो शूट करने के लिए। So yes, thank you very much for watching this guys as always, and मिलते हैं आपको एक अगले वीडियो के अंदर। तो अगले bye bye, have a great day, have a freaking great day, and book को पढ़ लेना अगर आपने अब तक नहीं पढ़ा है तो, अगर पढ़ी है तो एक बार दोबारा पढ़ना, बिकॉज काफ़ी कुछ नया निकल के आ सकता है, दोबारा पढ़ेंगे तभी भी। और बस bye bye, have a freaking great day, bye.